Hi friends, dog care and cure channel में एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है। साथियों, डॉग से संबंधित जितनी भी जानकारियां हैं हम हमारे चैनल पे लेके आते हैं। उसी प्रकार से आज मैं एक विशेष प्रकार की जानकारी आप सभी के लिए लेके आया हूं। जैसा कि आपने टाइटल और थंबनेल में देख ही लिया है, Dogmeeting, यानी Dogmeeting का कौन सा समय उपयुक्त रहेगा, ये आज इस वीडियो में हम आपको संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं कि हमारी female dog जब heat में आती है तो किस समय हम उसे male dog से क्रॉस करवाएं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा puppy लिए जा सकें और कंसीव होने के जो चांसेस हैं वो भी बहुत अच्छे हों। अगर हमें इन बातों का नॉलेज नहीं होगा और गलती से हम मान लीजिए अलग दिन हम मीटिंग करवा देते हैं तो कंसीव होने के चांसेस भी कम रहेंगे और बाई चांस कंसीव हो भी जाती है तो उसमें पपीज़ हमें कम मिलेंगे। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको पांच ऐसी विधियां बताने जा रहा हूं जिनकी मदद से आप अपने female dog की मीटिंग करवाते हैं, उन विधियों को इस्तेमाल करके तो आप अच्छे puppy प्राप्त करेंगे और कंसीव होने के चांसेस भी ज़्यादा रहेंगे। तो पांच जो विधियां हैं, जो मेथड है, उनमें से तीन मेथड पेट ओनर्स खुद कर सकते हैं अपने घर पे, यानी अगर उनको जानकारी होगी तो ये तीनों मेथड खुद कर देंगे और दो मेथड जो है वो आपके नज़दीकी वेटनरी डॉक्टर करेंगे। तो जो तीन मेथड पेट ओनर्स को पता होने चाहिए उनमें से जो प्रथम मेथड है वो है दिनों की संख्या का। अब दिनों की संख्या का निर्धारण कैसे करेंगे, उसमें होता क्या है आप सभी को पता है कि जब भी female dog heat में आती है तो वो ब्लडी डिस्चार्ज करती है, यानी वेजाइना में से ब्लड निकलता है। तो जो ब्लडी डिस्चार्ज होता है उस दिन को हम प्रथम दिन मानेंगे, यानी वो पहला दिन उसका रहेगा। और उसके हिसाब से अगर आपके पास लार्ज ब्रीड है तो 11 से लेकर के और 13वां दिन जो है वो उपयुक्त रहता है मीटिंग करवाने के लिए। और अगर आपके पास स्मॉल ब्रीड है तो 9 से लेकर के और 11वां दिन जो है वो उपयुक्त होता है। इसके अलावा हम आपको सलाह देते हैं कि 9 से लेकर के 13 दिन के बीच में अगर 2 या 3 बार मीटिंग करवा दी जाए तो कंसीव होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाते हैं, यानी 60 से 70% तक चांसेस इन दिनों में कंसीव होने के रहते हैं। क्योंकि इन दिनों में क्या होता है कि जो ओव्यूलेशन होता है, यानी जो अंडाणु निकलते हैं फीमेल की ओवरी में से, उन अंडाणुओं की जो संख्या है वो गुच्छों में होती है, यानी 9-10 से पार चली जाती है, यानी इतनी संख्या में अंडाणु निकलते हैं। और आप सभी को पता है कि male dog के सीमन से जो स्पर्म मिलने वाले हैं वो तो बहुत ही ज़्यादा संख्या में होते हैं, करोड़ों की संख्या में होते हैं। तो जब इतने स्पर्म अंदर आ रहे हैं तो अगर ओव्यूम जितने ज़्यादा उपलब्ध होंगे उतने ही बच्चे पैदा होंगे। तो जैसे मान लीजिए 10 ओव्यूम है, 9 ओव्यूम है या 8 ओव्यूम है, तो उन 8 ओव्यूम से 8 स्पर्म संयोग करेंगे और जाइगोट बन जाएगा और उतने ही बच्चे पैदा होंगे, जो कि इन दिनों में संभावनाएं जो है वो बढ़ जाती है। तो पहला पॉइंट आ गया दिनों की संख्या वाला। उसके बाद सेकंड जो पॉइंट है पेट ओनर्स जिसका ध्यान देंगे वो होता है डिस्चार्ज का। डिस्चार्ज में जो शुरुआत में ब्लडी डिस्चार्ज आ रहा है वो ब्लडी डिस्चार्ज मीटिंग का जब उपयुक्त समय होगा उस समय पिंक कलर का हो जाएगा, यानी लाइट पिंक कलर लिए हुए रहेगा। तो उस समय हम सोच लेंगे कि ये जो समय है वो उपयुक्त रहेगा। अगर हम दोनों बातों को मिला देते हैं, मान लीजिए नौवें दिन, दसवें दिन या ग्यारहवें दिन पिंक कलर का डिस्चार्ज आ रहा है और उसी दिन अगर हमने मीटिंग करवा दी तो वो सर्वश्रेष्ठ समय रहेगा, ओव्यूम की संख्या ज़्यादा रहेंगी और इस पर मिलकर के जायगोट ज़्यादा बनेंगे, यानी ज़्यादा पप्पी पैदा होंगी। ये दोनों बातें अगर हम देख लेते हैं तो 70 से भी ऊपर परसेंटेज चले जाते हैं कंसीव होने के और अच्छे बच्चे पैदा होने के। इसके अलावा तीसरा पॉइंट जो है, जो पेट ओनर्स देखने वाले हैं, वो होता है फ्रेंड्स टेल रिफ्लेक्स का। टेल रिफ्लेक्स का मतलब क्या होता है, ज्यों ही पेट ओनर्स अगर female dog की वेजाइना के हाथ लगाते हैं तो तुरंत उसी समय डॉग अपनी टेल को एक तरफ कर लेगा, यानी उसको बीच से हटा लेगा। अगर ऐसी कंडीशन हमें दिख रही है टेल रिफ्लेक्स की तो आप समझ लें कि ये समय जो है वो उपयुक्त रहता है। अगर तीनों समय मिल गए, दिन वाला भी मिल गया, इधर से ये भी मिल गया आपके डिस्चार्ज वाला, और इधर से समय मिल गया टेल रिफ्लेक्स वाला, तीनों समय अगर एक जैसे हैं तो उस स्थिति को सर्वश्रेष्ठ माना जाता है और कंसीव होने के चांसेस 75% तक रहते हैं। इसके अलावा अगले जो दो बिंदु आते हैं वो आपको अपने वेटनरी डॉक्टर से पता करने होंगे। तो नज़दीकी वेटनरी डॉक्टर के पास आप अगर ले जाएंगे तो वो दो पॉइंट इस्तेमाल करते हैं, जिनमें से जो पहला है वो होता है फ्रेंड्स वेजाइनल साइटोलॉजी, यानी वो वेजाइना के डिस्चार्ज को और वेजाइना को अच्छी तरीके से एग्जामिन करेंगे और एग्जामिन करने के बाद, जांच करने के बाद वो आपको एक निश्चित समय बता देंगे कि आप इस समय अगर आप मीटिंग करवाते हैं तो ओव्यूम की संख्या ज़्यादा रहेगी और कंसेप्शन के चांसेस जो है वो भी अच्छे रहेंगे। और इसमें क्या होता है कि अगर अनुभवी वेटनरी डॉक्टर है तो आपको इसी से जवाब मिल जाता है। अदरवाइज कई बार अगर मान लीजिए किसी भी कारणवश से, ज़रूरी नहीं है अनुभव की कमी हो, किसी भी कारणवश से अगर वेजाइनल साइटोलॉजी में पता नहीं लगता है तो फिर हमें जाना पड़ता है प्रोजेस्टेरोन लेवल टेस्टिंग पे।
यानी आपके वेट को अगर लगता है कि हमें प्रोजेस्टेरोन लेवल टेस्टिंग करवानी चाहिए तो वो उसे जो भी सैंपल है वो प्रोजेस्टेरोन लेवल टेस्टिंग के लिए भेजेंगे। और अगर मान लीजिए जिस सिटी में आप हैं वहीं पे ये प्रोजेस्टेरोन लेवल टेस्टिंग हो जाती है, तो जब भी रिपोर्ट आती है वो अगर पाँच से सात के बीच में प्रोजेस्टेरोन लेवल है तो दी बेस्ट माना जाता है और सही समय माना जाता है। इसके अलावा होना क्या चाहिए, सात से अबोव होना चाहिए, लेकिन जब हम सैंपल भेज रहे हैं तो उस समय थोड़ा सा लेवल जो है वो डाउन दिखा देता है कई बार, तो उसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर चार से सात भी हुआ तो आप सेकेंड डे कंसीव करवा सकते हैं, मीटिंग करवा सकते हैं, ताकि कंसेप्शन के चांसेस है वो ज़्यादा बढ़ जाते हैं। यानी सात नैनोग्राम से अगर ज़्यादा है प्रोजेस्टेरोन लेवल तो वो उपयुक्त समय होता है मीटिंग का। तो ये सारी की सारी बातें हैं, अगर हमने सारी बातें फॉलो कर ली तो 85 परसेंटेज तक चांसेस रहते हैं डॉग के कंसीव होने के और बहुत ही अच्छे पप्पी देने के। अगर हमारे घर पे female dog है तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि उसे हम समय पे heat में लाएं। अगर मान लीजिए कि अगर जायंट ब्रीड्स है या स्मॉल ब्रीड है और अगर एक साल से ऊपर हो गई है और heat में नहीं आई है तो आप heat में आने की दवा भी दे सकते हैं। heat में लाने के कौन-कौन से तरीके होते हैं वो हमने एक अलग वीडियो में जानकारी दी थी, जो वीडियो डिस्क्रिप्शन में है आप देख लेना। और जो दवा बताई गई है वो अगर आप देंगे तो आपकी female dog जो है वो heat में आ जाएगी। इसके अलावा फ्रेंड्स, dogs के जितने भी देसी इलाज आप जानना चाहते हैं वो देसी इलाज हमारे अलग चैनल पे मिलेंगे, जिसका नाम है डीडी रामावत। जो आपको ये लोगो दिख रहा है इसमें विजिट करके सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको सभी प्रकार के देसी इलाज की जानकारी समय-समय पर मिलती रहे।